अस्सालाम अलेकुम तैंको तक्राय बताता हूँ मेरा नाम मामा शेख है मैं यह जानना चानता हूँ कि अगर कोई बच्चा गुम हो जाए तो मस्जित में एलान कर सकते हैं इसके बारे में आप मुझे इस बताई है इसका जवाब पहुचा दे ऐसा कर सकते कि ने तो इसका जवाब है कि बिल्कुल ऐसा कर सकते हैं बलकि ऐसा करना बहुत ही सवाब का काम है करना चाहिए किसी बच्चे का गुम हो जाना एक बहुत बड़ा मसला है जान का मसला है किसी के ऑलाद का मसला है और मजजित से एलान करने से अगर इस حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ منع فرمایا ہے کہ مسجد میں اعلان نہ کرو. उस حدیث میں کسی انسان کے گم ہونے کی بات نہیں ہے. बलकि उस حدیث میں تو یہ ہے کہ صحابے کرام نماز पढ़ लेते اور एक شخص آیا وہ अपने उंट को तलाश कर रहा था और उसने ये इलान करना शुरू कर दिया किसी ने मेरा उंट देखाए की ने तो उस मौके पर अल्लह के नबी असले ने मना फरमाया और बाद रवायत में है कि जिस किसी को देखो कि मस्जिद में गमशिदा चीज़ का ऐलान कर रहा हो तो उसको बद्वा दे दो ये कहो ला रद्दा लाह अल्य अल्लह तेरी गमशिदा चीज़ को तुझे वापस ही न करे तो ये जो पूरी हदीथ है जिसमें अल्लह के नबी ने मसाजिद के अंदर से गमशिदा चीज़ों के ऐलान से मना फरमाया है इसमें माल का मसला है कि कोई माल गम हो गया उंट है जानवर है माल है ये खजाना है तो इनका ऐलान आप मस्जद में नहीं कर सकते हैं लेकिन एक इनसान गम हो गया ये माल नहीं है ये माल नहीं है बलकि ये जान है ये इनसान है इनसान की ऑलाद है तो इनसान अगर गम हो जाता है तो इसके बारे में कुरान अदिस में कहीं नहीं मना है कि आप उसका एलान मस्जिद में नहीं कर सकते हैं बलकि सही बुखारी ही के हदिश है कि मस्जिद में एक और जाड़ू दिया करती थी इत्फाक से उसका इंतिकाल हो गया और जब उसका इंतिकाल हुआ तो अल्लह के नभी असले सल्म को खबर नहीं दीगी क्योंकि रात का वक्त था और सहाब एकराम ने ले जाके उसको दफ़न कर दिया आप अगले दिन आए, दूसरे दिन आए, कई दिन आए और आप ने फिर उस औरत को नहीं देखा तो फिर एक मौके से अल्लह के नभी ने मजजिद ही में ये पूछा कि वो औरत कहां गी और बाद रहात में फगदा का लवज़ है कि अल्लह के नभी ने उस औरत को गुम पाया देखा कि वो औरत गाहब है, वो नजर नहीं आ रही तो वो कहां है तो आप ससम्ने सवाल किया, मजडित के अंदर ही सवाल किया मजडित में मौझूद लोगों से पूछा कि वो अरत कहा गई तो सहाबे कराम ने का अल्लह के नभी अस अरत का तो इंतकाल हो गया तो आप ससम्ने कहा कि तुम लोगों ने मुझे बताया क्यों नहीं टो सहावे कराम रदियल्वा उनहीं ने फरमाया कि ALLAH की नभी aí मैं रात का वक्त था और हमने आपको जगाना मुनासिब नहीं समझा कि रात का वक्त था और हमने आपको तकलीध देना मुनासिब नहीं समझा तो आप सथ्य अस्हासर चाहिए उसी हदिस में है मस्जिद ही में आप पूछ रहें कि औरत कहांगी ये एलान की एक शकल है कि वो कहांगी किसी को पता तो बताए तो इस हदीश से भी एक अशारा मिलता है कि कोई इनसान गुम हो जाए उसका पता ना चले तो जो लोग उसके अबारे में बता सकते हैं उनको खबर मिल सकती है वो उनसे पुछा जा सकता है कि वो कहां है तो आप शरस्मने खुद मस्जिद में पूछा है कि यूँ कहां गी मस्जिद में अगर लोगों से इलान किया जाए पूछ ताच की जाए तो इसमें कोई थाज़ की बात नहीं है अच्छा ये सारी चीज़ें उस वक्त के तालुख से हैं जब मस्जिद में लाउड स्पीकर का माइक का सिस्टम नहीं था आई ऐसी मस्जद के तालूग से बाते हैं जिस मस्जद में माईक नहीं palabras बाते हो रही है तो लोगों का मजमा है मस्जद में नमाज पढ़ने के लिए इबादत करने के लिए तो उनको मना किया गया कि यहां पे इलान ना किया जाए और कोई इलान करे तो उसके ले से बड़ गुम होता है तो उसका एलान उस वक्त होता है जब मस्जिद में कोई होता ही नहीं नमाज का वक्त भी नहीं होता है मस्जिद में लगा हुआ है और वहां से कोई आदमी बोलता है कि फला बच्चा गुम हो गया है उसकी खबर जिसको मिले वो इतला दे तो इसमें तो कोई उसका इस्तेमाल किया जा रहा है और हकीकत में ये एलान बाहर के लोगों के लिए किया जा रहा है इसके आवाज दूर दूर तक पहुंचती है उन लोगों को खबर करने के लिए एलान किया जाता है इसलिए इसमें सिरे से कोई हरजी नहीं है, कोई मुश्किल की बाती नहीं है इसलिए इस मामले में सही बाती है, कि मस्जिद में बच्चों का एलान कर सकते हैं इसमें कोई हरज की बात नहीं है, बलकि ये इन्शालला कारे सवाब है और आखिर में फिर एक बात वाज़ कर दूँ कि अल्लाह की जो हदीस कोट की जाती है जिसमें आप से समय ने ये भी कहा है कि मस्जिद में अगर किसी को एलान करती हुए देखो तो ये बद्वा दे दो कि अल्ला तेरी चीज ना लोटाए तो उसे में आप देखें आप गोर करें कि आप से समय रहमत ने पूरी दुनिया के लिए रहमत है आप सोचें कि अगर बच्चा भी उसमें शामिल होता यानि इनसान भी उसमें शामिल होता खासों से बच्चा जो मासूम होता है जो छोटा होता है जिसकी कोई गल्ती रिकाट नहीं की जाती है जो मर्फूल इखलम होता है वो बच्चा गुम हो जाए और मज्डिद में कोई आके कहे कि मेरा बेटा गुम हो गए है जरा बताओ तो इसके बारे में क्या हम यह कहेंगे कि Allah तेरा बच्चा ना लोटाए क्या आप ये सोच सकते हैं कि नभी रह्मत ये तालीम दे सकते हैं कि कोई गुम्शुदा बच्चे को तलाश करते हुए मजड़ी में आ जाये तो आप ये कहे दें कि अल्ला तेरे लाडले को तेरे बेटे को वापस ना करे अल्ला के नभी असलम ऐसी बद्वा हरगिस नहीं दे सकते हैं ना ऐसी कोई तालीम दे सकते हैं कि एक मासुम बच्चे के बारे में बद्वा दी जाए कि वो ना मिले तो ये असलमें माल से तालुक रखता है ना कि जान से या इनसान से तालुक रखता है इसलिए उस हैदिस के बुनियाद पर जो को इससे रोपना नहीं चाहिए उम्मेद है कि आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा